एक लड़का होना असान नहीं है, सही कहाना मने पैदा होते एक लड़के का फ्यूचर डिसाइड कर लिया आता है कि मेरा बेटा ये बनेगा, वो बनेगा, ये करेगा बिना उससे पूछे, उससे उसका करियर बता दिया जाता है और रही बात, उसके खुद के सपनों की, ये उसे क्या बनना है, ये कोई उससे नहीं पूछता है एक लड़का होना असान नहीं होता, क्योंकि अपने अंदर ही दवाने पड़ते हैं, सारे एमोशन्स एक लड़का ना तो किसी को ठीक से गले लगा के रो सकता है, और ना अपने इमोशन्स किसी को बता सकता है क्योंकि अगर वो रोने लगा, तो उसे कमजोर समझा जाएगा और अगर उसने गलती से अपने emotions किसी को बता दिये तो उसका मजाग उड़ाया जाएगा इसलिए एक लड़का चुप चाप सब कुछ सह लेता है और खुदा से अपनी कामियाभी की दूआ मांगता रहता है इस इंतिजार में कि एक दिन कुछ अच्छा उसके साथ भी होगा एक लड़के की जिंदेगी असान नहीं होती क्योंकि खुद के ही सबनों के लिए खुद के ही मावाब से लेने पड़ती है जंग उतके पैशन को फूलो करने के लिए लड़ना पड़ता है अपनी मावाब से असान नहीं होता है वो दर्द सिर्फ एक लड़का ही जानता है अकेले कमरे में विजाई को दोस्त बनाके उसके साथ रोना सिर्फ एक लड़का जानता है वो दर्द सिर्फ एक लड़का जानता है और उसके आगे पढ़ाई की टेंशन, करियर की टेंशन, अपने मवाफ की टेंशन जिंदेगी में प्यार मिलेगा या नहीं उस बात की टेंशन हम लड़कों की जिंदेगी ऐसान नहीं होती क्योंकि लड़कों की हैसियत सिर्फ इस बात से लगाई जाती है कि वो महीने में कितना कमा लेता है फिर चाहे एक लड़के का दिल कितना ही साफ क्यों न हो वो कितना ही अच्छा इंसान क्यों न हो पर अगर वो कमाता नहीं है तो उसकी कोई इज़त नहीं होती है एक लड़का अंदर ये अंदर कितनी जंग लड़ता है ये सिर्फ वही जानता है जिस वक्त वो चाहता है कि कोई उसे समझे कोई तो आए उसके पास उसे हिम्मत दे कोई नहीं आता है लड़का होना असान नहीं है क्योंकि अकेले ही लडने पड़ती हैं सारी जंग कहने को सब साथ हैं कि भाई बस एक फोन करना आ जाएंगे लेकिन काम आने पे कोई साथ महीं देता है एक लड़के के जिंदेगी असान तो नहीं होती है यार बिल्कुर असान नहीं होती है